लिंग इरेक्शन के बारे में टाइटनेस के बारे में तेरा बाते मैं आज बताने वाला हूँ शायद आप नहीं से नहीं होंगे नहीं से देखिएगा मेरा नाम है डॉक्टर दीपक कड़ेकर में मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन तथा जैसे नम्मुक्चत नहीं महाराश में बिछले 40 साल से अखूला में ट्रीटिस करहां। आँक नमबर एक पेनिस जो है यह कोई मसल नहीं यह कोई सनायू नहीं है यह इस फोज्ट टिशू है उसमें दो कार्परा कैवर नोसा है नली वाले नली वाले soft tissue है नलियां दो नलियां है और एक corpus spongiosum है बहुत ही soft tissue है spongy जैसा है और जब इसमें अंदर blood घुसता है body में का खुन अंदर जाता है यह नलियों में तब erection हो जाता है कम से कम 500-200 ml का blood इसमें अंदर घुसता है तो erection होता है जितना ज्यादा blood अंदर जाएंगा उतना ज्यादा कठोरता आएंगी और जितना कम जाएंगा उतना उतनी कम कठोरता रहेगी इरेक्शन जो है वह निन में भी आते है और morning video बोलते है मॉर्णिग एरेक्शन एकदम नॉर्मल है निन में total आप 6-7 घंटे सोते हो तो 3-5 बार erection आपके नाइट में आ सकते हैं तो यह पेनिस जो है वो मसल नहीं है और एक स्पॉंजी टिशू है उसमें अड़ी भी नहीं नंबर दो फिटल इरेक्शन्स मतलब बच्चा जब मां की कोख में रहता है मां की पेट में रहता है तभी इरेक्शन्स पाए गए है और साथवा प्रेक्चा का उसमें जब स्णोग्राफी किया तो मतलब करीब करीब 250 माताओं की स्णोग्राफी किया तो उसमें नोव बच्चों को मां के बेट में नौ बच्चों का एक्षन दिखा मतलब इट कमस्तू 3.6% और वो आट से 10 मिर तक था इसका मतलब च्छिवू होता है कि कोई सेक्स पार्ट जो है इरेक्शन आरहा है मतलब सेक्स पार्ट जो है वो नॉर्मल है कोई प्रॉब्लम नहीं है और जनम के समय एक स्टड़ी में 20 परसेंट बच्चों का इरेक्शन दिखा तो यह फिटस इरेक्शन के बारे में शायद आपको मालूम नहीं होंगा कि बच् इरेक्शन इदि होता है इसका मतलब आपको शहरी कोई बिमारी नहीं है ना ब्लड वेसल की बिमारी है ब्लड वेसल की मतलब खुन की नलियां जो उसकी बिमारी है ना वो भी नहीं है या बोड़ी की कोई भी बिमारी नहीं है कि जिसकी वजह से आपको यह प्रॉब्लम है इसमे खून रहता है तो निले लिखते है और यह से दिखते हैं तो वग कामल है और जितने जादा रहेंगे उतना जादा blood supply हो रहा है जितना जादा खुन बाहर आ रहा है मतलब काफी सारा अच्छा blood flow हो रहा है इसा दिख रहा है जितने जादा खुन की नलियां दिख रही है नमबर पांच आपकी जो कद है आपका कद या आपके Shoe size उसके उपर बनीस की लंबाई depend नहीं है लोगों के मन में फ्हेम है कि नहीं लंबा पहरेदी है तो लिंग भी लंबा रहेंगा या उच्छा कद है तो लिंग की लंबाई ज्याधा रहेंगे तो ऐसा कुछ भी नहीं ह लिंक की लंबाई जो है वो एवरेज में जब धीला ढाला है तब एवरेज में 2.5 इंच ऐसी दिखी गई है देड़ से कम नहीं होना और इरेक्ट पेनिस में जो लिंक की साइज है वो 4.85 इंच ऐसा एवरेज पाई गई है अभी अभी जो स्टडी सामने आई उसमें उन्हें ने बताया कि लिंक की लंबाई जो है वो 4.8 इंच थी पहले एवरेज में अभी वो 6 इंच हो चुकी है नमबर 6 और गयाजम जो है मतलब चरम सुख की चरम सीमा जो मिलती है जिस समय वीरिया बाहर फिके जाता है तो सुख की चरम सीमा है तो उसमें इरेक्शन होना ट्राइटना इस कुछ भी नहीं है और तभी भी अर्गया समब सकता है मतलब सुख की चरम सीमा तक वह एक्टी पहूच्ट सकता है तो टाइटने जिर टृडवी साथ वा रवी पेना इल्टेर है प्रेक्टेर क्या पनिस में फैक्ट्र हो सकता है लिंक ह्टे करो दाः उसम वहो सब्सक्राइब कि होता है तो हैं तुरंथ उसका इलाज करना जरूरी आपके डॉक्टर को मिलना जरूरी है अट्वा मांट वैंड期 शौरस फेंड मिलंबा होता नहीं कि जो ऐसे लोगे जिनको शौरस बोलत है एसे लोग आग होता है अंदर इतना प्रवाइब नहीं होता है उसको बोलते हैं और ग्रोवर्स जो है कि उनका जो साइज धिलेपन में उससे काफी लंबाई उसकी बढ़ जाती है जब वो डाइट हो जाता है तब तो उनको ग्रोवर्स बोलते हैं क्योंकि मैंने पहली बताया है पहले वीडियो में कि आपका देडिंज भी लंबा रहा तो भी चलता है कोई प्रॉब्लेम नहीं है क्योंकि वजया ना में योनी को बाहरी देडिंज हिस्सा ही सेंसिटिव है समिधन शिल है नो जो पॉइंट है वह एक कॉंफ्लेक्स के बारे में मतलब मका तो एक स्टेडी में ऐसा पाया गया कि इनको बहुत जादा मास्टूबेशन की लथ है तो वो लोग वो लोगों को ब्रेकफास्ट में मका दिया गया कॉंफ्लेक्स और उनको उनका लिबीडो जो है वो कम और आपका बीडो मतलब मास्टूबेशन का जो प्राबलेम किसे को लगता है तो उसकी इच्छा कम हो जाएंगा जो इसकी आपिड़ेव कम हो जाएग दसवा है वह स्मोकींग का कैस्मोकींग जबाब करते टौबय को उसमें निकोटिन है और निकोटिन से खुन की जो नली और उन्होंने वो तुरंट बंद करना चाहिए क्योंकि टोबय को इस इंज्यूरियस टू सेक्शुल फंक्शन ग्यारा जो पॉइंट है वो है इरेक्शन आपकर बीफोर यू डाय क्या मरने के पहले इरेक्शन होते हैं हां ऐसे दिखाए गया है कि जब आत्मी मरता है डेथ ह स्पाइनल कॉड में उसको मार पड़ती है तो उससे डेथ होगी समझो तो उससे में इरेक्शन आ सकता है वारोज़ पॉइंट है कि इरेक्शन जो है वो आपके बॉड़ी में होता ही है और माइंड में होता है इसके मतलब यह है कि बॉड़ी तंदुरुस्ता कोना टिक होना जरूरी है इरेक्शन के लिए उत्ना ही माइड जो है वो तंदुरुस्ता होना ठीक होना जरूरी है यंग लोगों में जवानों में जब इरेक्शन का प्राब्लेम आता है कट्रूता आती नहीं है समझलों की 70-80たáticas लोगों को psychological problem है जवाने में 35-40 साल के बाद में यदि erection का problem आता है tightness नहीं आता है तो ज्यादातर problem physical मतलब शहरी हो सकता है तो दोनों भी fit रहना जरूर यह 13 पॉइंट है circumcision से क्या कोई फरक पड़ता है erection में तो circumcision से कुछ फरक ऐसा पड़ता नहीं है circumcision मतलब सुनता करना नहीं है circumcision यह नॉर्मल प्रक्रिया है और वेदी फाइमोसिस हो गया तो उसके बाद में circumcision करती है तो यह नॉर्मल है उससे ना sensitivity कम होती है ना ज्यादा होती है उससे कोई फरक पड़ता नहीं है तो यह 13 पॉइंट्स मुझे विश्वास है कि आपको से काफी सारा हनुमात हो गया होंगा और आपको काफी सारे सेक्स एड्यूकेशन में आपकी मतलब उसमें कुछ प्रोग्रेस होई होगी विडियो आपको अच्छा लगा जो लोगों को शेर करो थैंक्यू बेरे मच्छ